हलो दोस्तों आज हम आपके लिए लेकर आए हैं एक सच्ची और डरावनी कहानी ये कहानी एक होटल के रूम नंबर 402 की है तो अगर आपको जानना है कि होटल के कमरा नंबर 402 में ऐसा क्या हुआ था तो जानने के लिए ये वीडियो पूरा देखें तो चलिए शुरू करते हैं ये कहानी है पावन की आगे की कहानी हम उन्हीं की जुवानी सुनाएंगे कुछ साल पहले मुझे सूरत के छोटे से सहर में किसी काम के लिए बाहर जाना पड़ा काम खत्म होते होते मुझे काफी लेट हो गया इसलिए मैं वहीं के पासवाली होटल में जाकर रुख गया जब मैं होटल पहुंचा तो रिसेप्सनिस्ट ने मुझे बताया कि सारे रूम फूल हो चुके हैं और कोई रूम खाली नहीं है काफी रात हो चुकी थी और बाहर बहुत ज़्यादा ठंड थी इतनी रात को मैं कहां जाता मैंने रिसेप्सनिस्ट से बहुत रिक्ष्ट की बहुत रिक्ष्ट करने के बाद उन्होंने मुझे रूम नंबर 402 की 4 भी दे दी लेकिन उन्होंने मुझे एक बात बोली कि आप अपना रूम 12 बचे के बाद बिलकुल भी मत खोलना मुझे ये सुनकर बड़ा अजीव लगा लेकिन मैंने ज़्यादा ध्यान नहीं दिया मैंने उसने पानी की बोटल भिजवाने के लिए बोला और चला गया मैं रूम में आते ही तुरन सो गया थोड़ी तेर बाद किसी ने दर्वाजा खटखटाया जब मेरी आख खुली तो कमरे में पहुत अंधेरा था मुझे लगा कि कोई पानी का बोटल लेकर आया होगा मैंने दर्वाजा खोला दर्वाजे पर एक आदमी खड़ा था जिसका पूरा मूँ एक सफेज साल से ढखा हुआ था उसके एक हाथ में लार्टेन थी और दूसरे हाथ में पानी की बोटल थी जैसे ही मैं पानी की बोटल लेने के लिए आगे बढ़ा वो आदमी पीछे हट गया मुझे बहुत जोड़ से गुस्ता आया मैं नींद में था मैं उस पर चिलाने लगा लेकिन वो मेरी बात नहीं सुन रहा था वो पीछे की तरफ चला जा रहा था मैंने दोड़कर उसका हाथ पकड़ लिया वो रुका और पीछे मुड़ा जैसे ही मैंने उससे पानी की बोटल लेने की कोशिस की वो आदमी मेरे उपर जोड़ से चिलाया और उसकी साल मुझ से हट गई उसका भयानक चेहरा देखकर मैं हक्का बक्का रह गया जैसे मेरी सांसी थम गई हो उस आदमी की आँखे नहीं थी पूरा चेहरा जला हुआ था उसका डरावना चेहरा देखकर मैं बूरी तरह डर गया और थर-थर कापने लगा मैं डरते हुए कमरे की तरब भागा जब मैं अंदर आया तो मैंने देखा की रात की डीड़ भज रहें तब मुझे रिसेप्सिनिष्ट की बात याद आई सभी दर्वाजे पर फिर से खट-खट की आवाज आई मैंने दर्वाजा नहीं खोला और रिसेप्सन पर कौल लगाया लेकिन किसी ने फोन नहीं उठाया मैं पूरी रात खट-खट की आवाज से बहुत ज़्यादा डर गया था मैं रात भर सो नहीं पाया और सुबा होती ही मैंने रिसेप्सनिष्ट को बहुत डाठा बहुत चिलाया उस पर तब उन्होंने मुझे बताया कि कुछ साल पहले रात के बारा बजे के बाद उस रूम में एक आदमी ने खुद को जला कर सुसाइट कर ली थे उसके बाद उस रूम में उसकी आतमा भटकती रहती है जो भी उस रूम में जाता है जिन्दा नहीं बचता इसलिए कमरा नंबर 402 में हमेशा ताला लगा रहता है उसकी बाद सुनकर मैं अपने आपको खुश नसीब मानता हूँ कि आज मैं जिन्दा हूँ लेकिन जब भी मुझे वो रात याद आती है मैं बहुत डर जाता हूँ और कभी कभी तो मुझे नींद भी नहीं आती मुझे दवा खानी पड़ती है दोस्तों ये कहानी आप लोग को कैसी लगी कमेंट करें हमें जरूर बताएं मिलते हैं ऐसे ही एक नई वीडियो में सब तक के लिए बाई बाई